हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूं आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और पढ़ाई बहुत जोरों से चल रही होगी। आज हम महात्मा गांधी जी के संबंधित कुछ क्वेश्चन लेके आए हैं, ठीक है, तो उन्हें डिस्कस करते हैं। तो चलिए देखते हैं, महात्मा गांधी का जी का जन्म कब हुआ था? दो अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर में, ठीक। महात्मा गांधी जी का जन्म दो अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर में हुआ था, ठीक है। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है, करमचंद गांधी कहाँ के दीवान थे? बताइएगा, करमचंद गांधी कहाँ के दीवान थे? बीकानेर, राजकोट, पोरबंदर, उपयुक्त सभी। कहाँ के दीवान थे? ये कौन थे पहले बताइए, करमचंद गांधी कौन थे? ये महात्मा गांधी यानी मोहनदास करमचंद गांधी। महात्मा गांधी जी का पूरा नाम मोहनदास करमचंद गांधी था, ठीक। तो उनके पिता ये थे करमचंद गांधी और ये दीवान थे। कहाँ के दीवान? ये सभी राज्यों के, बीकानेर, राजकोट, पोरबंदर, यहाँ सभी के वो दीवान थे, ठीक है। तो इसका राइट ऑप्शन डी हो जाएगा, उपयुक्त सभी, ठीक है, यहाँ सभी के वो दीवान थे। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है मित्रों हमारा, दक्षिण अफ्रीका में महात्मा गांधी जी किस पत्रिका का प्रकाशन किया? बताइएगा, दक्षिण अफ्रीका में महात्मा गांधी जी ने किस पत्रिका का प्रकाशन किया था? Indian Opinion, India Gazette, Navjivan या इनमें से कोई नहीं? तो किसका प्रकाशन किया था, किस पत्रिका का? ये इंडियन ओपिनियन का प्रकाशन किया था, ठीक है, इंडियन ओपिनियन। इन्होंने अठारह सौ चौरानवे में दक्षिण अफ्रीका में नाटाल कांग्रेस की स्थापना की थी, ठीक है, नाटाल नटाल कांग्रेस, इंडियन कांग्रेस की स्थापना की थी। चलते हैं, और ये पत्रिका किस किस भाषा में है? इंडियन ओपिनियन किस किस भाषा में प्रकाशित किया था? गुजराती, गुजराती, हिंदी, हिंदी, तमिल और अंग्रेजी में, ठीक है, तमिल और अंग्रेजी में भी किया था इन्होंने। चलेगा मित्रों, अगले क्वेश्चन की तरफ देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है, फिनिक्स फार्म कहाँ है? आप बताइएगा, फिनिक्स फार्म कहाँ है? डरबन, सूरतगढ़ या फिर कंपाला या एसेक्स। फिनिक्स फार्म कहाँ पर है? फिनिक्स फार्म बोलिए, फिनिक्स आश्रम, ये कहाँ पर है? ये डरबन में है। डरबन कहाँ है? साउथ अफ्रीका में, ठीक है, डरबन साउथ अफ्रीका में है। और यहाँ पे ये कब स्थापना की थी? ये 1904 में, ठीक है, 1904 में डरबन में स्थापना की गई थी फिनिक्स फार्म की। और और कौन सी फार्म था? एक टॉलस्टॉय फार्म था, इसकी भी स्थापना की गई थी। ठीक, याद रखिएगा। चलते हैं मित्रों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, किसके समर्थक महात्मा गांधी जी किसके समर्थक थे? बताइएगा महात्मा गांधी जी किसके समर्थक थे? दार्शनिक अराजकता के, आदर्शवाद के, मार्क्सवादी के, या मार्क्सवादी समाजवाद के, या फिर श्रेणी समाजवाद के। तो महात्मा गांधी जी किसके समर्थक थे? ये थे दार्शनिक अराजकतावाद के। ठीक है, दार्शनिक अराजकतावाद के समर्थक थे। ठीक है, तो राइट ऑप्शन ए हो जाएगा मित्रों। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं मित्रों। हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्न में से गांधी जी के राम राज्य के युगल सिद्धांत कौन थे? बताइएगा गांधी जी के राम राज्य राम राज्य के एक युगल सिद्धांत था, यानी दो सिद्धांत थे उनके, कौन कौन से थे? सत्य और अहिंसा, खादी तथा चरखा, छुआछूत की समाप्ति तथा नस, नशाबंदी, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क्या हो जाएगा? उनके दो सिद्धांत कौन कौन से थे? सत्य और अहिंसा। ठीक है, सत्य और अहिंसा उनके दो सिद्धांत थे। तो राइट ऑप्शन ए हो जाएगा मित्रों। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ मित्रों। अगला क्वेश्चन हमारा है, गांधी जी की सत्याग्रह रणनीति में निम्न में से किसे सबसे अंतिम स्थान प्राप्त था? बताइएगा उनके सत्याग्रह रणनीति में सबसे अंतिम स्थान पे क्या रखते थे वो? धरना, हड़ताल, बहिष्कार या फिर उपवास। तो क्या हो जाएगा? ये सबसे अंतिम उनकी रणनीति थी सत्याग्रह में हड़ताल करना। ठीक है, जब अंग्रेज नहीं मानते थे तभी अंतिम में वो हड़ताल करते थे। हड़ताल मतलब सब कुछ बंद हो जाए, ठीक है, बाकी धरना मतलब जैसे इकट्ठा होके बैठ जाते थे, ठीक है, उसे धरना कहते थे। ठीक है, तो चलिएगा मित्रों अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है, गांधी जी के सिद्धांत के अनुसार निम्न में से कौन सा एक कथन सही नहीं है? बताइएगा गांधी जी के, और उन्होंने हड़ताल को क्या कहा था? अग्निबाण। ठीक है, हड़ताल को उन्होंने अग्निबाण शब्द कहा था। गांधी जी के सिद्धांत के अनुसार निम्न में से कौन सा एक कथन सही नहीं है? बताइएगा क्या सही नहीं है? ऑप्शन ए है, बी है, सी, क्या सही नहीं है? सत्य सत्याग्रही का शस्त्र अहिंसा है, सत्याग्रही का उद्देश्य शत्रु को पराजित करना है, सत्याग्रही को विरोधियों के प्रति द्वेष भाव नहीं रखना चाहिए, या फिर सत्याग्रही को अपने संकल्प में दृढ़ विश्वास होना चाहिए। तो कौन सा कथन इनमें सही नहीं है गांधी जी के सिद्धांत के अनुसार? ये ऑप्शन बी, सत्याग्रही को, ये जो है सत्याग्रही का उद्देश्य शत्रु को पराजित करना नहीं है। ठीक है, क्या है उनका उद्देश्य? शत्रु को पराजित करना नहीं बल्कि उसका हृदय परिवर्तन कर, करके अपने अनुकूल बनाना है सत्या सत्याग्रही का उद्देश्य। ठीक है, यही सत्याग्रह का उद्देश्य है।
और सत्याग्रह, सत्याग्रह का मतलब क्या है? जो सत्याग्रह का मतलब क्या है? जो सत्य के सत्य सत्य पर चलकर आग्रह प्राप्त करे, ठीक है। तो चलते हैं मित्रों अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा है, गांधी जी के अनुसार हिंसा का क्रूरतम रूप क्या है? गांधी जी के अनुसार हिंसा का क्रूरतम रूप क्या है? मानव हत्या, गरीबी का स्थायित्व, गौवध या महिला महिलाओं और बच्चों पर बच्चों का उत्पीड़न। महिलाओं और बच्चों का उत्पीड़न क्या है सबसे हिंसा का सबसे क्रूरतम रूप? गरीबी का स्थायित्व, यानी आदमी गरीब है तो गरीब ही रह जाए, यह हिंसा का सबसे क्रूरतम रूप है, ठीक है। तो राइट ऑप्शन बी है, ठीक है। चलते हैं मित्रों अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला हमारा क्वेश्चन है, गांधी जी ने परिवार नियोजन हेतु क्या तरीका बताया था? बताइएगा गांधी जी ने परिवार नियोजन नियोजन हेतु क्या तरीका बताया था? नसबंदी, आत्मनियंत्रण, लूप या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क्या तरीका बताया था उन्होंने? आत्मनियंत्रण यानी सेल्फ कंट्रोल, ऑप्शन बी, ठीक है। परिवार नियोजन हेतु उन्होंने आत्मनियंत्रण बताया था, ठीक है तरीका। तो इसका राइट ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है मित्रों, महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत किस वर्ष में लौटे? बताइएगा महात्मा गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से भारत किस वर्ष लौटे थे? 1917 में, 1915 में, 1916 में या फिर 1918 में। तो कब लौटे थे ये? 9 जनवरी 1915, ठीक है। 9 जनवरी 1915 में महात्मा गांधी जी अफ्रीका से दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटे थे। अगला क्वेश्चन है मित्रों, अगला क्वेश्चन है, गांधी जी दक्षिण अफ्रीका में कितने वर्ष रहे थे? बताइएगा गांधी जी दक्षिण अफ्रीका में कितने वर्ष रहे थे? 15 वर्ष, 16 वर्ष, 21 वर्ष या फिर 20 वर्ष। तो कितने वर्ष रहे थे? ये 21 वर्ष रहे थे, ठीक है। गांधी जी दक्षिण अफ्रीका में 21 वर्ष रहे थे। ये 24 वर्ष की आयु में ही, 24 वर्ष की आयु में यानी अठारह सौ तिरानवे में, अठारह सौ तिरानवे में दादा अब्दुल्ला का केस लड़ने के लिए ये साउथ अफ्रीका गए थे, ठीक है। और 1915 में आए थे, तो 15 सात 21 हुआ ना, तो 21 वर्ष था, इसका ऑप्शन सी, ठीक है। चलते हैं मित्रों अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा है, दक्षिण अफ्रीका के किस रेलवे स्टेशन पर गांधी जी को ट्रेन से फेंका गया था? बताइएगा दक्षिण अफ्रीका के किस रेलवे स्टेशन से गांधी जी को ट्रेन से बाहर निकाल दिया गया था? डरबन, जोहान्सबर्ग, पीटर्सबर्ग या फिर प्रिटोरिया। तो ये किस रेलवे स्टेशन से उतारा गया था? ये पीटर्सबर्ग, पीटर्सबर्ग में, ठीक है, राइट ऑप्शन सी हो जाएगा। चलते हैं मित्रों अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा है, महात्मा गांधी सर्वप्रथम कांग्रेस के किस अधिवेशन में भाग लिया था? रहेगा महात्मा गांधी जी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में सर्वप्रथम भाग लिया था? 1916, 1901, 1919 या फिर 1920? तो किस अधिवेशन में भाग लिया था? किस अधिवेशन में भाग लिया था बताइएगा, कौन सा अधिवेशन हो जाएगा ये? 1901। और 1901 का अधिवेशन कहां पर हुआ था? 1901 का अधिवेशन कहां पर हुआ था? ये कलकत्ता में हुआ था, ठीक है, कलकत्ता में 1901 का अधिवेशन हुआ था। और 1916 का अधिवेशन कहां हुआ था कांग्रेस का? लखनऊ, ये लखनऊ में हुआ था, ठीक। और 1919 का ये अमृतसर का कांग्रेस का अधिवेशन था, अमृतसर। और 1920 ये नागपुर था, ठीक, नागपुर। तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? 1901 कलकत्ता अधिवेशन में सर्वप्रथम महात्मा गांधी जी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में भाग लिया था। अगला क्वेश्चन है मित्रों, महात्मा गांधी ने साबरमती नदी के किनारे एक आश्रम बनाया था, उसे क्या कहा जाता था? कहेगा महात्मा गांधी जी साबरमती नदी के किनारे एक आश्रम बनाए थे, उसे क्या कहा जाता था? हरिजन आश्रम, स्वराज आश्रम, सत्याग्रह आश्रम या स्वाध्याय आश्रम। तो क्या नाम था उस आश्रम का? उस आश्रम का उन्होंने सत्याग्रह आश्रम नाम दिया था, ठीक है। पहले ये आश्रम अहमदाबाद अहमदाबाद के किनारे था, ठीक है, अहमदाबाद के किनारे था। बाद में इसे उन्नीस सौ उन्नीस सौ कब था? 1917 में इसे साबरमती नदी के किनारे कर दिया गया, ठीक है। और ये 1915 में स्थापना की थी, ठीक है, जब दक्षिण अफ्रीका से वापस भारत आए थे तो इस आश्रम की स्थापना हुई थी, ठीक। तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? सत्याग्रह आश्रम। अगला क्वेश्चन है मित्रों, महात्मा गांधी ने महात्मा गांधी से संबंध निम्न में आश्रमों में सबसे पुराना है। बताइएगा कौन सा आश्रम महात्मा गांधी से जो संबंध है वो सबसे पुराना है? वर्धा, साबरमती, फिनिक्स, सदाकत। तो कौन सा आश्रम है? ये फिनिक्स आश्रम है, ठीक है, फिनिक्स 1904, ठीक है, ये सबसे पुराना है। तो राइट ऑप्शन इसका सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पे चलते हैं मित्रों। अगला क्वेश्चन है, गांधी जी ने सेवा धर्म कहाँ अपनाया था? बताइएगा गांधी जी सेवा धर्म कहाँ पर अपनाए थे? शांति निकेतन, मुंबई, पुणे या फिर दक्षिण अफ्रीका। तो उन्होंने सर्वप्रथम सेवा धर्म का भाव कहाँ से अपनाया था? ये दक्षिण अफ्रीका में अपनाया था, ठीक है, दक्षिण अफ्रीका में। तो राइट ऑप्शन डी हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन मित्रों हमारा है, महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे? महात्मा गांधी जी के राजनीतिक गुरु कौन थे? बाल गंगाधर तिलक, चित्तरंजन दास, दादा भाई नौरोजी, गोपाल कृष्ण गोखले। तो कौन थे उनके राजनीतिक गुरु? गोपाल कृष्ण गोखले थे। जब भारत में उन्होंने 1915 में आए थे तो इनसे पहली बार मिले थे, ठीक है। तो गोपाल कृष्ण गोखले से मिले थे और ये राजनीतिक गुरु थे उनके। अगला क्वेश्चन हमारा है मित्रों, महात्मा गांधी जी के अनुसार राजनीति का तात्पर्य था। उनके अनुसार, महात्मा गांधी जी के अनुसार राजनीति का क्या तात्पर्य था? सत्यविहीन राजनीति, धर्मविहीन राजनीति या जन कल्याण के लिए सक्रियता, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो उनके क्या तात्पर्य था राजनीति से उनका? जन कल्याण के लिए सक्रियता, यानी राजनीति में आप लोगों के कल्याण करिए, ठीक है, लोगों के कल्याण के लिए राजनीति करिए, आज की आज की तरह नहीं कि सत्ता के लिए, ठीक। तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी। अगला क्वेश्चन है मित्रों, निम्नलिखित में से किसने सत्याग्रह शब्द को गढ़ा? तयेगा सत्याग्रह शब्द को किसने गढ़ा था? रामदास गांधी, मणिलाल गांधी, हरीलाल गांधी या फिर महात्मा गांधी। तो सत्याग्रह शब्द को किसने गढ़ा था? ये महात्मा गांधी जी, ठीक है, महात्मा गांधी, ठीक है। तो इसका क्या मतलब हो जाएगा? सत्याग्रह, सत्याग्रह का शाब्दिक अर्थ क्या हो जाएगा? सत्य को मानकर किसी वस्तु के लिए आग्रह करना, उसे सत्याग्रह कहते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है मित्रों हमारा, भारत के स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान सबसे पहले सत्याग्रह किसने किया था? बताइएगा, स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान सबसे पहले सत्याग्रह किसने किया था? विनोबा भावे, सरदार पटेल, जवाहरलाल नेहरू या फिर महात्मा गांधी। किसने किया था? ये महात्मा गांधी जी के द्वारा किया गया था सत्याग्रह, ठीक है, राइट ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है मित्रों, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, किसने कहा था विदेशी वस्त्रों की बर्बादी ही उनके साथ सर्वोत्तम व्यवहार है? किसने कहा था विदेशी वस्तुओं की बर्बादी उनके साथ सर्वोत्तम व्यवहार है? महात्मा गांधी, रविंद्रनाथ टैगोर, सुभाष चंद्र बोस, चितरंजन दास। क्या हो जाएगा? ये महात्मा गांधी, ठीक है, इन्होंने कहा था कि विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार ही उन्हें नष्ट करना भारत के लिए आत्मसम्मान की बात होगी, ठीक है, तो राइट ऑप्शन ये हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है मित्रों, गांधीवादी विचारधारा किनसे प्रभावित रही है? बताइएगा, गांधीवादी विचारधारा किनसे प्रभावित रही है? टॉल्स्टॉय से, थोरो से, रस्किन से या फिर उपर्युक्त सभी।
किससे प्रभावित रही है? ये तीनों से प्रभावित रही है, थोरो, टॉल्स्टॉय और रस्किन से। ठीक है, तो राइट ऑप्शन डी हो जाएगा, इनमें से उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है मित्रों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस आंदोलन से गांधी जी संबंधित नहीं थे? बताइएगा, इनमें से किस आंदोलन से गांधी जी संबंधित नहीं थे? स्वदेशी आंदोलन, सत्याग्रह आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन या फिर खिलाफत आंदोलन। तो किससे संबंधित नहीं थे गांधी जी? गांधी जी स्वदेशी आंदोलन से संबंधित नहीं थे। ठीक है, क्यों नहीं थे? क्योंकि स्वदेशी आंदोलन बंगाल के विभाजन पर 1905 में शुरू हुआ था और गांधी जी तब तक भारत वापस नहीं आए थे, तो इससे संबंधित नहीं थे। ठीक है, बाकी इन तीनों से थे गांधी जी संबंधित। चलिएगा मित्रों, अगला क्वेश्चन हमारा है, निम्नलिखित सत्याग्रहों में से किसका नेतृत्व महात्मा गांधी जी ने नहीं किया था? इनमें से किस सत्याग्रह का नेतृत्व महात्मा गांधी जी के द्वारा नहीं किया गया था? बारदोली, भारत छोड़ो आंदोलन, खेड़ा आंदोलन या फिर सविनय अवज्ञा आंदोलन। तो क्या हो जाएगा? बारदोली आंदोलन जो था, बारदोली सत्याग्रह आंदोलन, इसमें गांधी जी नहीं, 1928 में सरदार पटेल के द्वारा इसका नेतृत्व किया गया था। और भारत छोड़ो आंदोलन, इसमें गांधी जी थे, ठीक है, 1942 में, और खेड़ा 1918 में, इसमें भी गांधी जी थे, और सविनय अवज्ञा 1930 में, ठीक है। तो किससे नहीं संबंधित है? बारदोली सत्याग्रह से। अगला क्वेश्चन है मित्रों हमारा, निम्न कथनों में से गांधी जी के संदर्भ में कौन सही है? बताइएगा, इनमें से जो कथन दिया गया है गांधी जी के बारे में क्या सही है? ऑप्शन ए है असहयोग आंदोलन शुरू किया, एकदम सही है, सही है। चलिए आगे देखते हैं, सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू किया, या अछूतों की दशा में सुधार के लिए कठोर संघर्ष किया, या फिर उपरोक्त सभी। क्या हो जाएगा? ये सभी सही है, ठीक है। उन्होंने असहयोग आंदोलन शुरू किया, सविनय अवज्ञा आंदोलन भी शुरू किया और अछूतों की दशा में सुधार के लिए उन्होंने संघर्ष भी किया, तो ये सभी सही हो जाएगा, राइट ऑप्शन डी हो जाएगा। ओके, चलते हैं मित्रों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता किसने कहा था? महात्मा गांधी जी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता किसने कहा था? सरदार वल्लभ भाई पटेल, सुभाष चंद्र बोस, सी राजगोपालाचारी या फिर जवाहरलाल नेहरू। किसके द्वारा कहा गया था राष्ट्रपिता? ये सुभाष चंद्र बोस द्वारा कहा गया था, ठीक है। सर्वप्रथम सुभाष चंद्र बोस जी ने महात्मा गांधी जी को राष्ट्रपिता नाम से संबोधित किया था, तो राइट ऑप्शन बी, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है मित्रों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधी जी के नाम के पहले महात्मा कब जोड़ा गया? बताइएगा, जो महात्मा शब्द दिखता है, महात्मा गांधी, ये शब्द कब जोड़ा गया था? रॉलेट एक्ट के विरुद्ध सत्याग्रह के दौरान, चंपारण सत्याग्रह के दौरान, खिलाफत आंदोलन के समय, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क्या हो जाएगा? कब जोड़ा गया था? ये चंपारण सत्याग्रह के दौरान जोड़ा गया था, ठीक है। Option B the right answer, ठीक।
चलते हैं मित्रों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से किसने गांधी जी को सर्वप्रथम महात्मा के तौर पर संबोधित किया था? जोड़ा तो गया था, कब जोड़ा गया था? ये चंपारण सत्याग्रह के दौरान। और और यहाँ पे है महात्मा के तौर पर संबोधित किसने किया था? सुभाष चंद्र बोस, रविन्द्रनाथ टैगोर, मदन मोहन मालवीय या फिर जवाहरलाल नेहरू। तो किसने संबोधित किया था? ये रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा, ठीक है, संबोधन रविंद्रनाथ टैगोर जी के द्वारा किया गया था महात्मा शब्द का, ठीक है। अगला क्वेश्चन है मित्रों हमारा, नोआखाली काल में महात्मा गांधी के सचिव कौन थे? तो नोआखाली काल में महात्मा गांधी के सचिव कौन थे? निर्मल कुमार बोस, प्यारेलाल, महात्मा महादेव देसाई या फिर वल्लभ भाई पटेल। तो इनके सचिव कौन थे? प्यारेलाल, ठीक है, नोआखाली के प्यारेलाल इनके सचिव थे। तो राइट ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है मित्रों हमारा, निम्नलिखित में से किस सत्याग्रह आंदोलन में गांधी जी ने प्रत्यक्ष रूप से भाग नहीं लिया था? बताइएगा किस आंदोलन में गांधी जी प्रत्यक्ष रूप से भाग नहीं लिया था? खेड़ा आंदोलन, वाईकॉम आंदोलन, राजकोट आंदोलन या असहयोग आंदोलन। किसमें गांधी जी ने प्रत्यक्ष रूप से भाग नहीं लिया था? ये हो जाएगा वाईकोम आंदोलन, ठीक है, वाईकोम आंदोलन में इन्होंने प्रत्यक्ष रूप से भाग नहीं लिया था। राइट ऑप्शन बी हो जाएगा। ओके, तो मित्रों हमारे क्वेश्चन समाप्त हुए। और अगर सेशन आपको पसंद आया हो तो सेशन को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और अगर नए हो तो चैनल बिल्कुल सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मित्रों मिलते हैं फिर अगले सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद।